गुड मॉनिंग सुबेरे के सारी छे बज़े हैं और आज तीन बज़े से ओड़ गई हूँ क्योंकि आज मैं आज मेरी दिवरानी कप अच्छा होने वाला है तो उसे पेन हो रहा है पहुत तो आज हो सकता है आज हमनों हो स्पिटर भी जाएं और अभी मैं फटाफा टीशू इसको रड़ी करके उसे स्कूल भेज देती हूं उसके पास मैं सोचोंगी कि क्या करना है क्योंकि उसे लेबर पेंट चालू हो गया है उसका डेट से उपर हो गया था तो आज मैं होस्पिटल भी मुझे जाना है और मैं नहां भी ली हूं हम लो रेड़ी हो चुके हैं औbowl झा रहे हौस्पिटल देखते हैं अज क्या हो रहा एं बड़े मंजी बड़े पापा बन रहा है तो हम लोंको बहुत खुसी है तो चलिए हॉस्पिटL चल के Дेखते हैं और अब हम हॉस्पिटल पहुच चुके हैं यह हमारी देवरानी है जो दर्द से तडप रही है और यह देखिए हमारी क्यूट ट्री बेबी गल जो सीजर से हुई है यह देखिए बेबी गल को मैंने उठाया हुआ है अपने गोदी में यह मेरे सास ससूर बुवा सास देवर सब हैं हमनों हस्बेंड और इस तरीके से हमारी फैम्लिया देखिए यह पेबी गल किती प्यारी है बहुत ही प्यारी सी गुडिया रानी है और इस भी इसे गोद में उठाया है अपने गोद में और अब मैं आ रहाती हूं घर मैं हाथ मों धोकर कपड़े चेंज करकर कीचन में आ गई हूं और मैं सबसे पहले जुनगा जो होता है न लोबिया आप लोग क्या बोलते हैं जुनगा थोड़ा सा उसे बॉयल होने के लिए रख दूंगी क्योंकि मैं आज बना रही हूं मूली वैगन और जुनगा की सबजी जो खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगती है और हॉस्पिटल से आते आते मैं सब सब्जी भाजी भी ले आई क्योंकि मार्केट पढ़ता है बीच में तो मैं यहां पर बरबटी मुली टमाटर इस तरीके से बहुत सारी सब्जियां लाई हूं और मार्केट ज़ाओ तो ग्रीन वेजीटेबल देखो ना तो मन बहुत ही खुस हो जाता है और खरीद लेती हो इस तरीके से मैं सब्जी लेकर आऊ लेके है और मैं बनावांगी मुली भाटा अर ढ्रटा dullah कर दालने के बाद तीनच दाने में दखब है और मुली को धो कर हम डाल दीए इसे गोलडन रावन्होंगे ने अधिया ले रहे हैं जिसे हम पतला पतला कट कर लेंगे और यह सबजी ना फ्राइंड तरही वाली बनेगी बहुत ही ज़्यादा टेश्टी लगती है और आप चाहें तो आप इसे बीना लसुन प्याज की भी बना सकते हैं मैंने जो प्याज ढाला है ना अब उसी स्किप कर दीजिए तो इस तरीके से और मेरी मूली गोल्डन ब्राउन हो रही है तब तक मैं दाल को चड़ा लेती हूं इंडक्शन कुक्टॉप में ताकि हमारी दाल भी गल जाए और हमारी मूली भाजी भी कट रही है तो लगातार मैं इसे चबमा चलाते हुए इसे भून लूँगी दो मिन तक लगा तर चमश चलाते हुए इसे भूनना है और इसमें स्वात के नुसा नामा धनिया पाउडर हल्दी पाउडर और मिर्ची पाउडर मैंने डाला है इसमें बहुत ज्यादा मासालों की भी जवरत नहीं होती और खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी लगती है खासकर मैंने एक कटोरी दही लिया है दही को अच्छे से फेट लिया है अब फर धनिया को मैं एक मिक्सर ग्रेंडर जार में डाल दी हूँ और यहां पर जुनगा भी बॉयल हो गई है जिसे मैंने निथार लिया है पानी से अलग कर लिया है और इसे दो मिनट के बाद इसे भून तब तक हम धनिया को पीस लेते हैं घौकि फर धनिया खड़ा रहता है तो खड़ा डालने से टेश नहीं आता है तो हम पीस के डालेंगे और यहां पर मैंने जुनगा डाल दिया है अब इस सबजी को 5-10 मिन तक लगातर भूनेंगे यहां पर हमारी मुली भाजी भी कड़ मुली भाजी को मैं एकदम सिंपल तरीके से दाल डाल के बनाँगी जो और हर की दाल होती है उसे मैंने दो से तीन पानी धो लिया है और उसे कड़ाई में पानी डाल कर उबाल निटले रख दी हूँ और पास मिनट सब्जी को घुनने के बाद इसमें हम पीजा ओँवा धनिया डाल देंगे और इसे फिर से मूली भाटा की सब्जी भी उबल रही है और मैंने टमाटर भी कट कर लिया है इस तरीके से मैं यहाँ पर मूली भाजी में टमाटर एड़ कर दूँगी और उपर से नमक डाल दूँगी स्वाथ कनुसार और मैं यह सब्जी को बहुंती सिंपल तरीके से बनाती हूं और इस तरीके से देखिए हमारी सब्जी कितनी अच्छी दिख रही है तो मूबाल आ गई है इसे खाएंगे ना तो आपको बहुंत ज़्यादा टेस्ट लगेगा और यह मूली भाजी है अगर आपके पाल बागन है तो आप डाल दीजे मूली भाजी में भी तो मूली बाजी को छौका लगाने में आसानी हो इस तरीके से हम बाजी को bisa लीथ हैं क्योंकि हमारे हमारी जो kis हैएब궁 लिंगाते चावली तो वह थोड़ा सा उस तरफ नहिं बनता है चावल लगाते इसलिये हम मैं इसी तरफ लगाते हैं अब मैंने थोड़ा सा दाल को भी गर्म होने के लिए रख दिया है और हमारी चामल भी उबल रही है चामल भी लगबख बन रहा है इस तरीके से मैं सलाद कट कर लेती हूं ताकि मेरा काम आसान हो जाए फटाफर से प्यास टमाटर पीट गाजर सब मैं कट कर लेती हूं क्योंकि हॉस्पिटल भी लेकर जाना है मुझे फटाफर से मैं भाजी को अब छोखा लगाऊंगी छोखा लगाने के लिए मैंने एक प्लेट में भाजी को ट्रांसपर कर लिया है और उसमें पढ़ाई में मैंने टेल डाल दिया है यह देखिए हमारी चांवन भी हो गई है तो मैं इसे पसा लेती हूं फटाफट से काम करना पड़ता है वह बहुत परसानी भी होता है करना तो पड़ता है ना अब मैं यहां पर तेल गरम हो जाने के बाद लसुन मिर्ची डाल कर मैं भाजी को तड़का लगाऊंगी इस तरीके से और इसे चम इसे हम छोगा लगा लेंगे ये सब्जी भी पहुंत ही जाद ुदरatin बना कर देखिएगा भाजी को कभी मत भेखिएगा यह बहुंच जादा टेष्टी भी लगती यह शरीर बहुंत लाबदायक होती है इसलिए आप इस भाजी को जरूर बनाई है इस तरह किसे चौका लगाने के बाद हमें दो मिनट तक सबजी को ऐसे ही ढख देना है और गय स्वान रखना है अब मैं अब दाल को तड़का लगा लेती हूं तो दाल को तड़का मैं प्याज में ही लगाऊंगी प्याज और जीर जीरा के सांथ या तो फिरला सुन और मिर्ची के सांथ जाता करके फ्राई करते हैं एक दम सिंपल दाल खाने के सौकिन है हम लोग हमारे घर में टमाटर वाली दाल नहीं बनती है तो प्याज के लाल हो जाने के बाद हमने यहां पर जीरा डाल दिया है थोड़ा से सुखा तो दो चार पत्ती मैं खड़ी पत्ता डाल दी हूं सुखा हुआ इस तरिके से हमारी प्याज भी गोल्डन हो चुकी है तो अभी से हम तड़का लगा देते हैं दाल में डाल देंगे हमारी दाल भी अच्छी खासी बन गई है रेडी हो गई है इस पे थोड़ा सा पाने डा लेकर भी जाना है तो उनके खाते तक मैं लांच बॉक्स क्रेडी कर दूंगी और खाएंगे उसके बाद लेकर के जाएंगे अभी तो मेरी देवरानी नहीं खा रही है क्योंकि सीजर से हुआ है तो अभी उसको खाना नहीं है एक दो दिन और खेंसे दिए आपको मेरी और अब मिलते हैं अगले वीडियो पर वाफ आए टेक्यार जी यो